Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं पुराने से पुरानी झाइयों यानी कि पिगमेंटेशन का सिर्फ एक इलाज। ये इलाज बहुत ही ज़्यादा कारगर है। अगर आप इसके सारे बेनिफिट्स लेना चाहते हैं यानी कि झाइयों को जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं, चाहे वो कितनी भी पुरानी है, कितने भी स्पॉट्स जो हो चुके हैं वो डार्क हो चुके हैं, आप उनको हटाना चाहते हैं और बहुत जल्दी और बहुत इजीली, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप इसके सारे बेनिफिट्स ले सकें। सबसे पहले बात करते हैं खीरे की। मोस्टली लोग ये होता है कि जब पिगमेंटेशन या फिर फेस पे स्पॉट्स हो जाते हैं तो खीरे को रब करते हैं। तो खीरे को रब करना एक अलग बात है कि हम अपनी स्किन को हेल्थी बनाने के लिए खीरे को रब कर रहे हैं, या फिर कुछ लोग पोटैटो यानी कि आलू को भी रब करते हैं। ये सब चीज़ें बहुत नॉर्मल हैं। शायद इन दोनों चीज़ों को यूज़ करके भी मोस्टली लोग लगाते हैं अपने फेस पर, लेकिन इसके बेनिफिट बहुत कम होते हैं क्योंकि ये उतना अपना बेस्ट रिजल्ट नहीं दे पाते जितने की ज़रूरत होती है। यानी हम चाहते हैं हमारी पिगमेंटेशन यानी कि झाइयाँ बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएं या फिर वो जड़ से ख़त्म हो जाएं यानी दिखे ही नहीं, तो ऐसा इनमें नहीं है कि ये आलू और खीरा पिगमेंटेशन को जड़ से ख़त्म कर सकें। तो इसके लिए सिर्फ एक ऐसा इलाज है जिसके थ्रू हम पिगमेंटेशन को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, वो है एलोवेरा। हम एलोवेरा भी मोस्टली लोग लगाते हैं। एलोवेरा जब लगाते हैं तो कुछ लोग अकेला एलोवेरा का यूज़ करते हैं अपने फेस पर। तो कुछ पिगमेंटेशन ऐसी होती हैं जिनमें अकेला एलोवेरा बेनिफिशियल है, यानी कि उनसे झाइयाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं। लेकिन कुछ लोगों की झाइयाँ बहुत पुरानी हो चुकी हैं या फिर कुछ लोगों की झाइयाँ यानी पिगमेंटेशन ऐसी हैं जो पुरानी न होने के बाद भी इतनी डार्क हैं कि वो अकेले एलोवेरा का यूज़ करने से ख़त्म नहीं होती। इसीलिए हमें एक ऐसा इलाज करना पड़ता है उसका जो बहुत कारगर हो और उसका इफ़ेक्ट बहुत बेटर हो। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, एलोवेरा प्लस नीम। नीम की पत्तियां हमें लेनी है और एलोवेरा लेना है। एक चीज़ का ध्यान रखें कि आपको एलोवेरा जेल का यूज़ करना है, लेकिन आपको जो मार्केट से एलोवेरा मिलता है वो नहीं लेना। इसकी लीव्स लेनी है और उसके ऊपर का उतार कर जो उसका रैपर होता है, कवर होता है, उसको उतार कर उसमें से जेल निकालना है। जो मार्केट से मिल रहा है वो एलोवेरा यूज़ इसमें नहीं करना अगर आप इसके सारे बेनिफिट्स लेना चाहते हैं।
आप ये मान लीजिए कि जैसे कि आप तीन चम्मच एलोवेरा जेल निकाल लिया आपने और आप तीन चम्मच ही इसमें नीम की पत्तियों का पेस्ट लेंगे। अलग से आप इसे क्रश कर सकते हैं या फिर मिक्सर में इसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो आपने इक्वल क्वांटिटी में इसे ले लिया और इसको आप सात दिन तक अपने फ्रिज में स्टोर करके भी बड़े आराम से रख सकते हैं। इसका यूज कैसे करना है अब ये जानते हैं। नीम की पत्तियों का और एलोवेरा का यूज हमें ऐसे करना है कि इसको रात में जो हमने इक्वल क्वांटिटी में एक पेस्ट तैयार किया है वो रात में बहुत ही हल्के हाथों से अपने फेस पर लगाना है। एक चीज़ का ध्यान रखें कि इसे अपने फेस पर रब नहीं करना, बस लगाकर और सो जाना है। ये अपना जो रिजल्ट वो दिखाता है, ये दोनों चीज़ें मिलने के बाद जो अपना रिजल्ट दिखाएंगी वो बहुत ही बेटर होगा, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। आप इनका यूज़ हफ्ते में पांच बार करें तो आपको पांच बार के बाद इसका रिजल्ट मिल जाएगा और आपको इसके बाद आलू या खीरा या हनी, शहद वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये थी इंफॉर्मेशन पिगमेंटेशन यानी कि पुराने से पुरानी झाइयों को हटाने के लिए। ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.